आज की रेस्पियों सबसे पहले हम लेंगे 4 टेबल स्पून ओयल सारी चीज़े मैंने उपर मेंशन कर दी हैं आप उसी कोड़िंग सबस्टर लें 1 टेबल स्पून गारलिक पेस्ट इसको अची तरह फ्राय करेंगे जब तक इसका कलर चेंज हो जागे सारा प्रोसेस हमने लो दो मिनट के लिए फ्राय करेंगे नेक्स इसके अंदर गाजर डालिए 2 कैरट्स बारीक चॉप की हुई आप इसको आड़ करेंगे पिर आप इसके अंदर डालेंगे बंद को भी जो के तीन मीडियम साइज की बिल्कुल बारीक करती हुई मैंने लिए है इसको चार से ज्यादा और कम भी कर सकते हैं फिर इसके अंदर सॉल डालेंगे एक्वाडिंग टीस्ट फिर इसके अंदर एड़ करेंगे हम बलाक पेपर और साथ चिली पाउडर वह भी आपने अपने टेस्ट के अपर डालें जितना आपको चाहिए स्पाइसी अब इसके अंदर तुब चार से पांच मिनट के फ्राय करेंगे और आप इसको स्मूसी रॉल किसी भी पेस्ट में डाल सकते हैं चिकन भी आपकी च्वाइस अगर आड़ करना चाहें तो कर सकते हैं नहीं तो यह अकेली वेजटेबल्स भी बहुत टेस्ट लगती हैं अमीद आपको यह रेस्पी पस करूंगी वो भी आपकी च्वाइस है अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं अब इसको मेकरोनी डालने के बाद हम टू से थ्री मिनट के लिए फ्राय करेंगे बहुत ज्यादा नहीं फ्राय करेंगे बार बार बता रहीं और इसकी फिलिंग को भी थोड़ा ठंडा करें अगर इसको आप रोल से मुसी किसी के अंदर भी फिल कर सकते हैं इन्शाला हूंगी नेक्स वीडियो के साथ अल्लाहाफ़ज